दोस्तो आप अगर देखना चाहते हैं कि आपके उपर जादू है या नहीं कि आपके उपर कोई असरात जिन्नात के असरात या फिर कोई बंदिश वगेरा कोई भी चीज आपके उपर अगर है या नहीं आप अगर देखना चाहते हैं तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नह है बस आपको ये जो आपके हाथ की कलाई यहाँ से लगते हैं तो तो इसWORquent ले ले ली है तो आपको इस तरह नाप लेना है एक को निशान लगाने लेना ना है एक और नीचे भी आपको जहां कि प्यानाएं वहां तक आपको निशान लगा ने ना है तो यहाँ पर आलिके ने ромी के लिए अाप इसके तर पर कोई बीचीज ले सकते हैं जिससे, लगड़ी भी ha जी इससे इतनी हो तो आप ले सकते हैं तो बहुत सहों सहाँ लोग ऐस牛ते हैं के वर सोच के अंदर ज्यादा परिषान nice या पर देखना चाहते हैं आप पता करना चाहते हैं। इसलिए कि अगर आपको पता नहीं चबनेगा अब सोचते ही रहेगे, तो दोस्तों आपको यह आमदों करना है और आपको único के नहीं है। अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है तो अगर आपको कुछ नहीं है या फिर कोई बीमारी है और आपको पता है कि ये बीमारी के वज़ा से हो रहा है तो आपको सबसे पहले उसका इलाज करा लेना है और आपको दवाय लेनी है लेकिन अगर दवाय लेने के बाद भी कोई फरक लिए आस्त जरूर करोंगा कि आप और इस चैनल पर नए हैं तो इस तरह की अलग अलग वीडियोस आप के लिए आता रहता हों तो जलते हैं कि तरफ आपको अमल करना किस तरह है तो आपको सबसे आप आपका बदन पाक होना चाहिए आपको बाउसु होराना है गर बैठ कर यह चाहिए आप पहले तो करना है कि आपको कोई भी चीज लीने है तो आप कोई भी चीज लेनी है तो आप कोई भी चीज करना चाहते हैं या दूसरे का पर करना है तो हब議法 कोई कोई भी चीज रख लेने है पहले आपको यहाँ पर रखकर निशान मार देना है दोनु तरफ आपको लखे बना लेने है मतलब उस चीज को आपको नाप लेना है नापने के बाद आपको इस चीज को वहाँ पर से हटा लेने है फिर आपको उस हाथ को ऐसे ही रख लेना है फिर आपको साथ मरतबा दूरुट सरी पढ़ना है जो भी आपको दूरुट सरी पाता हूँ आपको साथ मरतबा पढ़ लेना है दूरुट सरी पढ़ने के बाद तीन मरतबा सुरह फलग कुल आूद बरब बिल फलब ये सुरत और सुरह नास ये भी आपको तीन मरतबा पढ़ लेने है कुल आूद बरब बिल नास फिर तीन मरतबा सुरह फातिहा अल्हंद लिल्लाहि रुब बिल आलमीन ये सुरत आपको तीन मरतबा पढ़ लेने है और उसके बाद आयतल कुर्सी तीन मरतबा अल्लाहुला इलाहुलहुलहयुलकयुबे जो आयतल कुर्से है वो भी आपको तीन मरतबा पढ़ लेनी है पर पढ़ने के बाद आपको फिर से जो अपने नाप लिया था लकीर जो बनाई थी उसके अंदर आपको जो चीज़ से आपने चेक किया था वही चीज़ आपको फिर से वहाँ पर लखना है और आपको देखना है कि वो चीज़ बराबर है या फिर बड़ी हो गई या फिर छोटी हो गई अगर छोटी भी हो जाती है या बड़ी हो जाती है तो आपको समझ जाना है कि आपके ओपर क पूई पी आपके ऊपर बंदिश हो गयरा नहीं है, अगर आप बिदार रहते हैं तो वो आपकी जिस्मानी बिमारी हो सकती है, या फिर आपका वहन बहु हो सकता है, आपका शक हो सकता है। तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले और इस वीडियो को अपने दोस्तर अखबाब को जरूर शेयर करे ताके वो भी इस वीडि